हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास 9 में आज हम लोग पढ़ेंगे अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण में अंतर क्या है। बहुत आसान विधि से बताया जाएगा, तो आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो पहले हेडिंग को नोट कर लीजिए, अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण में अंतर। तो पिछले वीडियो में जो है अवतल दर्पण क्या होते हैं, उत्तल दर्पण क्या होते हैं, यह सब बताया गया था। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के उस भाग का वीडियो को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर दो कॉलम भी बना लीजिए। पहले कॉलम में क्या रहेगा, अवतल दर्पण, और दूसरे कॉलम में क्या रहेगा, उत्तल दर्पण। अब यहाँ पर जो है जब दो कॉलम बन जाएगा तो बारी बारी से जो है एक एक कॉलम को अच्छे से समझिएगा। जैसे यहाँ पहला, अब इसमें पहला क्या है तो ध्यान देंगे, इसकी जो परावर्तक सतह जो होता है वह क्या होती है, धसी रहती हैं। किसका, अवतल दर्पण का जो है परावर्तक जो सतह होता है वह क्या होती हैं, धसी रहती हैं या दबी रहती हैं। तो यहाँ लिखेंगे इसकी इसकी परावर्तक सतह, परावर्तक सतह क्या होती हैं, धसी रहती हैं, धसी रहती हैं, धसी रहती हैं। और इसमें लिखेंगे इसकी जो परावर्तक सतह क्या है, उभरी रहती हैं। बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अब यहाँ लिखेंगे इसकी इसकी परावर्तक सतह, परावर्तक सतह क्या होती हैं, उभरी होती हैं। उभरी मतलब उठा रहता है, उभरी होती हैं, होती हैं। कितना आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। इसकी परावर्तक सतह धंसी रहती हैं, इसकी परावर्तक सतह क्या होती हैं, उभरी होती हैं। अब दूसरा लिखेंगे, इसकी फोकस जो होता है वास्तविक होता है। इसका फोकस क्या होता है, वास्तविक होता है। इसका फोकस, इसका फोकस जो होता है क्या होता है, वास्तविक होता है, वास्तविक होता है।
और इसमें लिखेंगे इसका फोकस जो है क्या होता है, आभासी होता है। इसका फोकस क्या होगा, इसका फोकस आभासी होता है, आभासी होता है। तो प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, पढ़े होंगे, बताया गया था, वास्तविक प्रतिबिंब होता है और एक आभासी प्रतिबिंब होता है। तो आप सभी विद्यार्थियों से निवेदन है कि वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने सभी दोस्तों के पास जो है शेयर कर दीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पे जो है चालीस हज़ार सब्सक्राइबर हैं, तो आप लोग चाहेंगे तो मेरे चैनल पे जो है पचास हज़ार सब्सक्राइब हो जाएंगे। तो आपके लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बनाया जाता है, तो इसलिए आप सभी विद्यार्थी मेरा भी कुछ सहयोग कीजिए, जिससे जो है आपके लिए वीडियो जो है प्रतिदिन हम लाते रहेंगे। तो इसलिए वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा और मेरे चैनल के बारे में जो है सभी दोस्तों को पास ज़रूर बताइए। जो भी आपको दोस्त मिलते हैं मेरे चैनल के बारे में ज़रूर बताते चलिएगा। तो अब यहाँ तीसरा जो लिखेंगे, यह आभासी तथा वास्तविक दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं। ध्यान दीजिएगा, अवतल दर्पण जो होते हैं यह आभासी तथा वास्तविक दोनों प्रकार के क्या होते हैं, प्रतिबिंब बनाते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे, यह यह आभासी यह आभासी तथा वास्तविक, आभासी तथा क्या है, वास्तविक दोनों प्रकार के, दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं, दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं। क्या है, यह आभासी तथा वास्तविक दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं। और इसमें क्या लिखेंगे तीसरा में, यह केवल आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं, यह केवल आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं। केवल ये कौन सा बनाते हैं, आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं, बनाते हैं। और चौथा जो है, चौथा लिखेंगे अब, इसके द्वारा प्रतिबिंब बड़ा या छोटा या बराबर होता है। मतलब जो अवतल दर्पण द्वारा जो बना जो प्रतिबिंब होता है वह बड़ा या छोटा या क्या होता है, बराबर होता है। लिखेंगे इसके द्वारा, इसके द्वारा बना प्रतिबिंब, इसके द्वारा बना प्रतिबिंब, बना जो प्रतिबिंब क्या होता है? बड़ा, बड़ा भी होता है या छोटा या बराबर, बराबर होता है, बराबर होता है। तो इसके द्वारा बना प्रतिबिंब क्या होता है? बड़ा या छोटा या बराबर होता है। और चौथा लिखेंगे, इसके द्वारा, इसके द्वारा, इसके द्वारा बना, इसके द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब क्या होता है? छोटा होता है, छोटा होता है। मतलब जो उत्तल दर्पण में जो बना प्रतिबिंब होता है वह क्या होता है? छोटा होता है। तो चार जो है अंतर आप लोग को अच्छे समझ में आ गया होगा। तो पांचवा अंतर भी लिख लीजिए। अब पांचवा जो अंतर है इसे अभिसारी दर्पण कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? इसे अभिसारी, इसे अभिसारी दर्पण कहते हैं। अभिसारी क्या कहते हैं? दर्पण कहते हैं, दर्पण कहते हैं। इसे अभिसारी, अभिसारी है। और इसे क्या कहेंगे? इसे अपसारी दर्पण कहते हैं। इसे अपसारी क्या कहते हैं? दर्पण कहते हैं। कितना आसान है। तो क्या है? यह अभिसारी दर्पण है या अपसारी दर्पण है। अब अभिसारी दर्पण, अपसारी दर्पण क्या है, आगे चल के जो है बताया आपको जाएगा। तो यह अंतर को आप सभी विद्यार्थी क्या कीजिए, अपने कॉपी में क्या कीजिए, इसे नोट जरूर कर लीजिए। तो अब अगला जो हेडिंग है बहुत आईएमपी है, पार्श्व उत्कर्म। पार्श्व उत्कर्म से आप क्या समझते हैं? ऐसे प्रश्न जो है पेपर में जो है पूछा जाता है। तो पार्श्व, पार्श्व उत्कर्म क्या होते हैं? बहुत आसान भाषाओं में जो है आपको उत्तर बताया जाएगा। जब हम समतल दर्पण में, समतल दर्पण क्या होते हैं वो तो कल के वीडियो में बताया गया था। जो आप अपना चेहरा देखते हैं शीशे में, उस शीशा का नाम क्या है? समतल दर्पण है। जब हम समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब को देखते हैं, जब बायां हाथ ऊपर उठाते हैं तो प्रतिबिंब में क्या होता है? दायां हाथ ऊपर उठता हुआ दिखाई देता है। इसी प्रकार जब हम अपना दायां हाथ को ऊपर उठाते हैं तो प्रतिबिंब में कौन सा होगा?
बायां हाथ ऊपर दिखाई देगा। तो इस घटना को क्या कहा जाता है? पार्श्व उत्क्रम कहा जाता है। जब बायां हाथ उठाएंगे तो वो दर्पण में दिखाई देगा दायां, और जब दायां दिखा उठाएंगे तो उसमें क्या दिखाई देगा? बायां। इसको घटना को क्या कहा जाता है? पार्श्व उत्क्रम कहा जाता है। तो इसका जो है उत्तर जो है अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। जब जब हम समतल दर्पण, जब हम समतल दर्पण में, समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब, अपना प्रतिबिंब देखते हैं, अपना प्रतिबिंब क्या होता है? देखते हैं, और बायां हाथ ऊपर उठाते हैं, और बायां हाथ, बायां हाथ ऊपर उठाते हैं, ऊपर उठाते हैं, तो प्रतिबिंब, तो प्रतिबिंब में मतलब जो शीशा में जब प्रतिबिंब बनेगा उसमें जो है प्रतिबिंब में दायां, प्रतिबिंब में क्या होगा? दायां हाथ, दायां हाथ ऊपर, ऊपर उठता दिखाई देता है, उठता हुआ, उठता हुआ दिखाई देता है, उठता हुआ क्या होता है? दिखाई देता है, देता है। इसी प्रकार, इसी प्रकार जब हम, इसी प्रकार जब हम, जब हम अपना बायां हाथ, बस पहले क्या था? दायां था, अब क्या है? बायां। जब हम अपना क्या था यहाँ पर दायां लिखिएगा, क्या है? दायां हाथ, दायां हाथ ऊपर उठाते हैं, उठाते हैं, तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब में बायां, प्रतिबिंब में बायां हाथ ऊपर उठता है, बायां हाथ ऊपर उठता दिखाई देता है, उठता दिखाई देता है, देता है। इस घटना को, इस घटना को क्या कहते हैं? उत्कर्म। इस घटना को उत्कर्म, उत्कर्मण लिख सकते हैं, उत्कर्मण, पार्श्व उत्कर्मण। इस घटना को क्या कहेंगे? पार्श्व उत्कर्मण कहते हैं। कितना आसान है, बस इसे दो बार पढ़िएगा तो परिभाषा क्या होगा, याद हो जाएगा। कैसे बोलेंगे? जब हम समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखते हैं, जब समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब को क्या करते हैं, देखते हैं, तो बायां हाथ ऊपर उठाते हैं तो प्रतिबिंब में कौन सा हाथ दिखाई देता है? दायां हाथ ऊपर उठता हुआ दिखाई देता है। उसी प्रकार जब अपना दायां हाथ ऊपर उठाते हैं तो प्रतिबिंब में क्या होता है? बायां हाथ ऊपर उठता दिखाई देता है। इस घटना को क्या कहा जाता है? पार्श्व उत्कर्म कहा जाता है। बहुत आसान भाषा से जो है इसका उत्तर बताया गया है। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट जरूर कर लीजिए। तो आप सभी विद्यार्थी वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने सभी दोस्तों के पास और मेरे चैनल के बारे में जो है अपने सभी दोस्तों को ज़रूर बताइए। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही रहेगा। मिलते हैं अब अगले भाग में। तो अगले भाग में क्या पढ़ेंगे? लेंस। लेंस किसे कहते हैं और लेंस के प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आज इतना ही, मिलते हैं अब अगले भाग में। तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।